गुड मॉर्निंग। आज का अपना टॉपिक है POLYMERISATION का, पॉलीमर्स का लास्ट टॉपिक, और वो है CONDENSATION POLYMERISATION। इसके बाद एक और छोटे से टॉपिक है जो हम लोग कंप्लीट करेंगे आज। तो CONDENSATION POLYMERISATION है क्या? तो कहता है इसके अंदर रिपीटिटिव CONDENSATION रिएक्शन होता है। अब इसके अंदर जो मोनोमर्स होते हैं, अगर हम लोग मोनोमर्स की बात करें तो इसके अंदर दो बाई फंक्शनल मोनोमर्स होंगे, ठीक है। बाई फंक्शनल मतलब जिसके अंदर एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट हो, उसी को हम लोग बाई फंक्शनल मोनोमर कहते हैं। अब इसके अंदर बात होती है कि loss of some simple molecules के जब हम लोग रिएक्शन करवाएँगे तो during the reaction a small molecule of water और अल्कोहल इज लॉस्ट। यानी ये एक कैरेक्टरिस्टिक्स है कि जब भी CONDENSATION POLYMERISATION होगा तो उससे कुछ सिंपल मॉलिक्यूल्स या वाटर हो सकता है, अल्कोहल हो सकता है, वो वहाँ से बाहर निकलेगा और उसके वजह से एक बॉन्ड जनरेट होगी और उस बॉन्ड के वजह से एक हाई मॉलिक्यूलर मास POLYMER का फॉर्मेशन होगा। तो एडिशन रिएक्शन में क्या था? तो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते थे। CONDENSATION POLYMERISATION में क्या है? तो बाई फंक्शनल मोनोमर्स हैं, उसमें डबल बॉन्ड्स टूटता था, इसमें आपके कोई ना कोई एक छोटा सा मॉलिक्यूल, चाहे वो वाटर हो या अल्कोहल हो, वो निकलेगा और उसके वजह से एक CONDENSATION POLYMERS का फॉर्मेशन होगा। इसी को हम लोग स्टेप ग्रोथ POLYMERISATION भी कहते हैं। यानी कि प्रत्येक स्टेप पे कि जब एक स्टेप का रिएक्शन हुआ तो वहाँ पे एक बाई फंक्शनल स्पीसीज फिर से फॉर्म होगा, फिर से रिएक्शन होगा, फिर से एक स्पीसीज फॉर्मेशन होगा। यानी कि प्रत्येक स्टेप पे एक डिस्टिंक्ट फंक्शनलाइज्ड स्पीसीज प्रेजेंट होते हैं और इसी को हम लोग स्टेप ग्रोथ POLYMERISATION कहते हैं। अब कुछ एग्जाम्पल्स जो अपने को याद करना है, जैसे कि मोनोमर। मोनोमर के अंदर जब हम लोग देखते हैं टेरेलिन या डेक्रॉन, ये अपना POLYMER है और इसका मोनोमर्स होता है इथिलीन ग्लाइकॉल, जिसको हम लोग इथेन वन कोमा टू डायोल कहते हैं। दूसरा होता है टेरेप्थैलिक एसिड, जैसे कि benzene one comma four di carboxylic acid. तो ये दोनों चीज़ें अपने को याद रखनी है कि टेरेलिन का मोनोमर या डेक्रॉन का मोनोमर क्या होगा, तो इथिलीन ग्लाइकॉल।
यानी कि C H two O H, C H two O H. Ethane है और वन कोमा टू डायोल, यानी कि फर्स्ट और सेकेंड कार्बन दोनों के ऊपर अल्कोहल ग्रुप है, इसीलिए इसको हम लोग डायोल कहते हैं। टेरेप्थेलिक एसिड होता है, बेंजीन है आपके पास और दोनों अपोजिट एंड्स पे इसके क्या होंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड का फंक्शनल ग्रुप, यानी कि सी ओ ओ एच। अब होता क्या है इसके अंदर कि हमारे पास क्या है, यहाँ पे एक तरफ से हाइड्रोजन बाहर निकलेगा और दूसरे तरफ से ओ एच ग्रुप, और जिसके वजह से आपका वाटर वहाँ से क्या होता है, बाहर निकल जाता है और अपने को क्या मिल जाएगा, टेरेलिन या फिर डेक्रॉन। अब आता है पॉलीअमाइड्स। पॉलीअमाइड्स किसको कहते हैं, जिसके अंदर अमाइड लिंकेज हो, आ, उसका बेस्ट एग्जांपल होता है नाइलॉन। कैसे बनता है ये, तो कहता है कि condensation polymerization जो है किस मोनोमर्स के बीच में होगा, तो एक कंपोनेंट आपके पास होंगे डाई अमीन और दूसरा कंपोनेंट आपके पास होगा डाई कार्बोक्सिलिक एसिड्स, और यहाँ पे अमीनो एसिड्स या फिर उनके लैक्टन्स होते हैं जो उनके फंक्शनल ग्रुप से रिलेटेड होंगे। अब जैसे हम लोगों ने नाइलॉन सिक्स के बारे में पढ़ा था, हेक्सामिथिलिन डायमीन और टेरेप्थैलिक एसिड, अब हेक्सामिथिलिन डायमीन और एडिपिक एसिड, तो उससे बनता था क्या आपके पास नाइलॉन सिक्स सिक्स। अब नाइलॉन सिक्स सिक्स का यूज़ हम लोग कहाँ पे करते हैं, तो जो प्लास्टिक के सीट होती है, ब्रश का ब्रिसल्स होता है, ठीक है, या टेक्सटाइल इंडस्ट्री में ब्लेंडिंग में नाइलॉन सिक्स सिक्स काम आता है। अब इसी नाइलॉन सिक्स सिक्स के जैसे एक है नाइलॉन सिक्स जिसका मोनोमर होता है कैप्रोलैक्टम और वाटर, और यहाँ से आपको क्या मिलता है, नाइलॉन सिक्स। एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ है what stand six comma six और नाइलॉन सिक्स, तो नाइलॉन सिक्स सिक्स का मतलब है दो मोनोमर्स हैं और दोनों मोनोमर्स के अंदर छः छः कार्बन प्रेजेंट होते हैं। नाइलॉन सिक्स का मतलब है कि एक मोनोमर के अंदर छः कार्बन प्रेजेंट हैं, जैसे कि कैप्रोलैक्टम, जिसका यूज़ हम लोग कहाँ पे करते हैं, तो टायर कॉर्ड्स बनाने में, फैब्रिक्स बनाने में, रोप्स बनाने में। इसके बाद आता है पॉलीस्टर। जब हम लोग पॉली condensation प्रोडक्ट बनाते हैं डाई कार्बोक्सिलिक एसिड और डायोल्स का, जिसको हम लोग डेक्रॉन कहते हैं, तो कहता है कि इसका मोनोमर क्या है, इथिलीन ग्लाइकॉल और टेरेप्थेलिक एसिड। कितने टेम्परेचर पे रखेंगे, 420 से 460 केल्विन। कैटलिस्ट के रूप में जिंक एसीटेट, एंटीमनी ट्राइऑक्साइड का हम लोग यूज़ करते हैं। अब पॉलिस्टर जो होता है वो आपके पास क्या होता है, तो क्रीज रेसिस्टेंट होता है, यानी ब्लैंक जब इसको हम लोग वुड कॉटन के अंदर या वुल फैब्रिक्स में डालते हैं या फिर जो सेफ्टी हेलमेट्स होते हैं उसके ग्लास के अंदर पॉलिस्टर्स को क्या किया जाता है, डाला जाता है फॉर द स्ट्रेंथ।
अब एक है फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड POLYMER, जिसका एग्जांपल है बेकेलाइट या फिर उससे रिलेटेड POLYMER. सबसे पुराना POLYMER जो हम लोग यूज़ करते हैं वो है फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड POLYMER। दो इसके मोनोमर्स होंगे, फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड। कैटलिस्ट एसिड बेस भी हो, एसिड भी हो सकता है और बेस भी हो सकता है। फर्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करते हैं तो ऑर्थो या फिर para hydroxy methyl phenol derivatives का फॉर्मेशन होगा और उसको फिर हम लोग फिनॉल के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो उनके जो रिंग्स होते हैं वो ज्वाइन हो जाएंगे। तो शुरुआत में आपका क्या बनता है, नोवोलैक, जिसको हम लोग पेंट्स के अंदर यूज़ करेंगे, और उसको फिर वापस फॉर्मल्डिहाइड के साथ अगर हम लोग गर्म कर देते हैं तो एक क्रॉस लिंकिंग डेवलप होती है और फिर आपका फॉर्मेशन होता है बेकेलाइट। तो combs, phonograph records, electrical switches, handles of utensils, ये सब किस चीज़ का बनता है आपके पास, तो बेकेलाइट का बनता है। तो कैसे बना, तो फिनॉल ले लिए, बेंजीन रिंग के ऊपर ओ एच ग्रुप है, हाँ, एच सी एच ओ यानी सी एच टू ओ है, जो कि आपके पास क्या है, एल्डिहाइड।
टिकला छै तोर लोक।